क्या आप यूट्यूब वीडियोस देखते बार उसमें आने वाली एड से परेशान हो?
हाँ।
ये जब भी कोई गेम या फिर ऐप यूज़ करते हो तो उसमें banner ads, popup ads and video ads ने आप लोगों का दिमाग खराब कर रखा है।
अरे हाँ भाई हाँ।
अब और नहीं, क्योंकि अभी मैं आप लोगों को एक ऐसी ब्रेन फार्ट ट्रिक बताने वाला हूं ना, जिससे आप अपने Android से सभी तरह की एड्स को हमेशा के लिए कह सकते हो।
टाटा गुड बाय।
अब देखो, यूट्यूब ऐप से ना एड हटाने का कोई स्ट्रेट या फिर सिंपल तरीका किसी को पता नहीं था। ऐसे में लोग third party YouTube mods install कर लेते थे, यूट्यूब वेंस्ड। ये भी अब काम नहीं करता, तो इसके लिए नए मॉड्स आने लगे, यूट्यूब रिवेंस्ड। इन मॉडेड ऐप्स के साथ मेन प्रॉब्लम पता है क्या है? सिक्योरिटी रिस्क। गूगल ऑफिशियली कभी इन्हें सपोर्ट नहीं करेगा, वरना यूट्यूब का तो
घर इसमें चले जाएगा।
दूसरी मेजर प्रॉब्लम है बैटरी ड्रेनेज। इस तरह की ऐप्स ना हमेशा आपके फोन के बैकग्राउंड में चलती रहती है, जिससे ये ना पूरी बैटरी चूस लेता है। आपको याद होगा मैंने Android के लिए ना कई बार एक ऑटोमेशन ऐप रिकमेंड किया हुआ है, macrodroid, जो कि I am sure आप लोग ऑलरेडी यूज कर रहे हो। इसके टेम्पलेट सेक्शन में जाके इस मैक्रो टेम्पलेट को यहाँ से ऐड कर लो। कुछ परमिशंस मांगेगा, उसे ध्यान से अलाउ कर दो। बस फिर मैक्रो के ऑप्शन में आके ना इसे इनेबल कर दो। बाकी के ऐप्स एंड वेबसाइट्स में जो एड्स आते हैं ना, उन्हें ब्लॉक करने का इकलौता फ्री ऐप है ब्लॉक। एक बार बस इसे इनेबल करके छोड़ दो, मजा आ जो दोबारा तुम्हें कोई ऐड दिख जाए। बहुत से ऐसे ऐप्स होते हैं ना जिनमें तुम्हें constant banner ads and popup ads दिखती रहती है, और इन ऑटो प्लेइंग वीडियो एड्स का तो क्या ही कहना। कभी कभार तो किसी के सामने फोन यूज करती बार ऐसी इनअप्रोप्रिएट एड्स ऑटो प्ले हो जाती है कि बंदा ना अंदर ही अंदर शर्म से मर जाए। देखो, मैं समझता हूँ कोई भी डेवलपर ना इतनी मेहनत से एक ऐप बनाता है, उसमें आप लोगों को फ्री की सर्विसेज देता है, और इन सर्विसेज के बदले ना इन रिटर्न उसको भी कुछ चाहिए जो कि उसे एड रेवेन्यू से मिलेगा। बट यूजर एक्सपीरियंस का क्या? उसका तो ये एड सर्विसेज गला घोट देते हैं दुनिया भर की एड्स दिखा के। किसी भी वेबसाइट पे चले जाओ, वहां पे भी ना यही हाल है, एड्स की वजह से पूरा ब्राउजिंग एक्सपीरियंस ही खराब हो जाता है। बट अगर आप ब्लॉक ऐप को अपने फोन में इनेबल रखोगे ना, तो आपको किसी भी तरह की कोई भी एड किसी भी ऐप में या वेबसाइट में देखने को नहीं मिलेगी। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये ऐप कितना यूजफुल है। और ये सिर्फ एड्स ही ब्लॉक नहीं करता, बल्कि ये सभी तरह के ट्रैकर्स जो आपको बिना बताए आपका फोन ऐप्स या फिर वेबसाइट्स को भेज रहा होता है, उसे भी ब्लॉक कर देता है। It also block scam links and websites and आप लोगों को इंस्टेंट स्कैम वेबसाइट वार्निंग भी देगा एंड आपकी प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करेगा। इससे भी कई ज्यादा secret new Android apps, tricks and websites अभी आगे आने वाले। हो सकता है इतने सारे Brain-Faad apps and tricks एक साथ देख के ना आपका ब्रेन थोड़ी देर के लिए फ्रीज हो जाए। तो प्लीज इस वीडियो को पूरा एंड तक ध्यान से देखना, क्योंकि ये ऐप्स, Tricks एंड Websites ना तो आपने पहले कभी देखे होंगे और ना ही कहीं और मिलेंगे। So hey there Android users, my name is Kinkar, you guys are watching TipTopTech. Let's over boost your Android experience with these घातक ऐप्स एंड Tricks. आप किसी भी पर्सन की, चाहे वो सात समंदर पार ही क्यों ना हो, उसकी एग्जैक्ट लोकेशन, उसका आईपी एड्रेस, कौन सा डिवाइस वो यूज कर रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का नाम, उसके फोन में कितनी बैटरी बची है, स्क्रीन ओरिएंटेशन और भी बहुत कुछ, कुल मिला के ना आप ऑनलाइन उसकी पूरी कुंडली निकाल सकते हो बिल्कुल मुफ्त में। अब देखो, सबसे पहले तो ना आपको कोई गूगल फोटो या फिर कोई ऑनलाइन प्रोडक्ट या वेबसाइट की लिंक कॉपी कर लेनी है, उसे आपको ले जाना है ग्रेबिफाई डॉट लिंक इस वेबसाइट पे, और इस लिंक को यहाँ पे पेस्ट करके क्रिएट यूआरएल पे क्लिक करते ही ना ये आपको उसकी एक ट्रैकिंग लिंक बना के दे देगा। अब डायरेक्टली इस लिंक को यहाँ से कॉपी कर लो, या फिर अगर आप चाहो तो इस लिंक को थोड़ा सा और ज्यादा जेन्युइन लुकिंग बनाने के लिए इस लिंक का डोमेन नेम, इसका एक्सटेंशन, पाथ या फिर पैरामीटर वगैरह चेंज करके अपने हिसाब से पूरी कस्टम लिंक बना लो ताकि सामने वाले को कोई डाउट ना हो। अब बस ये लिंक ना आपको सामने वाले पर्सन को भेज देनी है एंड थोड़ी सी एक्साइटमेंट क्रिएट करनी पड़ेगी ताकि वो इस लिंक पे क्लिक करे, और जैसे वो उस लिंक पे क्लिक करेगा ना उसे सिंपली वो इमेज दिखाई देगी जो मैंने उसे शेयर की है, बट बूम मेरे पास ना उसकी सारी डिटेल्स आ जाएंगी। कोई अगर आपको अपनी गलत आइडेंटिटी या फिर लोकेशन बता के आपके साथ प्रैंक या फिर स्कैम करने की कोशिश करता है ना, तो इस ट्रिक का यूज करके उसी की डिटेल्स निकाल के उसे भेज दो और उसकी पूरी हवा निकल जाएगी।
मस्त प्लान है।
वैसे कई सारी पॉपुलर वेबसाइट्स जो हम हर रोज विजिट करते हैं ना, वो भी इस तरह से आपका डेटा ट्रैक करती है। ऐसे में इन सब ट्रैकिंग लिंक्स या फिर वेबसाइट से बचने के लिए जो पहला ऐप मैंने आपको बताया था ना ब्लॉक, वो बहुत ही ज्यादा काम का है। अगर ये ट्रैकिंग लिंक जिसे मैंने भेजी थी उस पर्सन के डिवाइस में ब्लॉक ऐप इनेबल किया हुआ होता ना, तो ब्लॉक इस ट्रैकिंग लिंक को ना उस डिवाइस में ओपन ही नहीं होने देता। वैसे अगर आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत भी इन्फॉर्मेटिव लग रही है एंड देख के मजा आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना ताकि मुझे भी पता चले कि वीडियो कैसी बनी है एंड कितने लोगों को पसंद आ रही है। इस चैनल पे मैं इस तरह का कंटेंट रेगुलर पोस्ट करता रहता हूं, तो अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस नहीं देखी है तो वो भी देख सकते हो। एंड फ्यूचर वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड पास में जो बेल नोटिफिकेशन का आइकन है उसे ऑल पे सेट कर दो। ऐप्स एंड ट्रिक्स रिलेटेड जो कंटेंट इस चैनल पे है ना वो कहीं और नहीं मिलेगा। कैसा हो अगर मैं आपसे कहूं कि आप अपने Android डिवाइस में बिल्कुल फ्री में बिना किसी गेम प्ले लिमिट के एक्चुअल पीसी गेम्स खेल सकते हो, एक भी पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है, उल्टा गेम्स खेल के ना यहां से प्राइजेस जीत सकते हो। जियो ने ना रिसेंटली अपना Cloud Gaming app रिलीज कर दिया है, जिनमें काफी सारी पॉपुलर गेम्स लाइक ग्रिड हो गया, सेंट्स रो, किंगडम कम और भी बहुत सारे गेम्स हैं जिन्हें आप सिंगल क्लिक पे स्ट्रीम करके खेल सकते हो। मैं अभी डिसेंट फोर जी नेटवर्क पे हूं और ये गेम्स काफी हाई ग्राफिक्स डिमांडिंग भी है, फिर भी गेम प्ले में कोई ज्यादा लैग फील नहीं हो रहा, एकदम प्रॉपर ऑन स्क्रीन कंट्रोल्स मिल जाते हैं। अगर एक गेम पैड या कंट्रोलर कनेक्ट कर लोगे ना तो फिर आपका फोन ही एक अल्टीमेट पोर्टेबल गेमिंग स्टेशन बन जाएगा। अभी ये क्लाउड सर्विस ना बीटा स्टेट में है, इसलिए बहुत से और भी पॉपुलर गेम्स लाइक GTA 5 वगैरह अभी तक इसमें ऐड नहीं हुई, पर इन सब गेम्स को इसमें लिस्ट होने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। बाकी अगर आप इसके होम या फिर एरिना सेक्शन में जाओगे ना तो यहाँ पे भी कई सारे इंस्टेंट प्ले गेम्स हैं जिन्हें डाउनलोड करने की भी जरूरत नहीं है और बिना एड्स के खेल के प्राइजेस भी जीत सकते हो। अभी अर्ली स्टेज में सर्विस बिल्कुल फ्री है तो जल्दी से रजिस्टर कर लो। बाकी के Cloud Gaming apps की तरह यू नो एड्स नहीं आती या फिर घंटों घंटों तक गेम प्ले का वेट भी नहीं करना पड़ता। वैसे एक और ऐप है द गेमिंग प्रोजेक्ट के नाम से, ये भी अर्ली एक्सेस में अवेलेबल है एंड इनकी ना वेबसाइट भी है। इसमें आपको सारे पॉपुलर गेम्स जैसे कि GTA 5, God of War, Watch Dogs 2, Cyberpunk और भी कई सारी गेम्स मिल जाती है खेलने को। अलग-अलग प्लान्स हैं, किफायती भी है, एक बार ट्राई करके देख लेना फ्री में थोड़ी देर तक खेल के, अगर सही लगे तो फिर सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो। I'm sure you guys already know this that software development is the new thing. ये ना एक बहुत ही ग्रोइंग स्फेयर है एंड ये एक ऐसी स्किल है जिसे आप घर बैठे बैठे सीख सकते हो और फिर इससे आप बहुत ही वेल पेइंग जॉब भी पा सकते हो। अब दिक्कत ये है ना कि ऐसे हजारों प्लेटफॉर्म्स आ चुके हैं जो कि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के सर्टिफिकेट कोर्सेज चलाते हैं, बट कोई कैसे पता करे कि किस पे ट्रस्ट करना है और किस पे नहीं, कौन सा प्लेटफॉर्म एक्चुअल में जेन्युइनली वैल्यू दे रहा है और कौन सा प्लेटफॉर्म बस you know समझ जाओ। Here is where Hero Vired comes in. Hero Vired ना हीरो ग्रुप की एड टेक कंपनी है जो कि इंडस्ट्री रेलेवेंट प्रोग्राम्स ऑफर करती है और ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, हीरो वायर्ड ने कई सारे वर्ल्ड क्लास इंस्टीट्यूशंस के साथ मिलकर ये प्रोग्राम बनाए हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, मार्केट में अभी ना हजारों ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो क्वाइट ऑनेस्टली ऊपर ऊपर से आपको सारी चीजें सिखा करना एक वर्थलेस से सर्टिफिकेट पकड़ा देते हैं। And this is where Hero Vired comes out on top. Hero Vired का certificate program in full stack development with cloud for web and mobile में 70 to 90% sessions are live instructor led classes. Industry projects पे भी काम करने का मौका मिलता है जहां आप अपनी नॉलेज को प्रैक्टिकली यूज करना सीख सकते हो, जो कि काफी सारे प्रोग्राम्स नहीं कर पाते। कोड अकेडमी का ना ऑनलाइन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कोर्सेज में काफी एक्सपर्टीज है, जिस वजह से हीरो वायर्ड ने इस प्रोग्राम को उनके साथ कोलैबोरेशन में मिलकर बनाया ताकि आपको ना कम से कम पैसे में मैक्सिमम वैल्यू मिल सके। इस प्रोग्राम के ना और भी काफी सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं जो कि मैंने शायद ही कहीं और देखे होंगे, जैसे assured placement, Java stack and JS stack दोनों एक ही प्रोग्राम में एज इलेक्टिव, सेम प्रोग्राम में डेव ओप्स भी फ्लटर के through mobile development and even live capstone projects. अगर आप भी अपने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करियर को एक हेड स्टार्ट देना चाहते हो तो अभी हीरो वायर्ड के इस प्रोग्राम में एनरोल हो जाओ और बस शुरू हो जाओ। अब नॉर्मल लोग WhatsApp यूज करते हैं टेक्सटिंग या फिर कॉलिंग के लिए, बट मैंने WhatsApp को ही अपना एआई प्लेग्राउंड बना दिया है। WhatsApp के इस पर्सनल एआई असिस्टेंट बॉट से ना मैं WhatsApp के अंदर ही अपनी सारी सस्ती मस्ती कर लेता हूँ। You can go absolutely crazy and ask anything to this AI. पहले तो मैंने इससे कुछ रिलेशनशिप एडवाइस मांगी जिसका इसने काफी सेंसिबल आंसर दिया मुझे। फिर मैंने इससे मेरे इंस्टाग्राम रील के लिए ना कुछ आइडियाज सजेस्ट करने को कहा एंड इसने काफी यूनिक एंड क्रेजी आइडियाज दिए जो मुझे काफी सही लगे। रील के लिए ना प्रॉपर स्क्रिप्ट भी बनाकर दे दी इसने, लिटरली मेरे घंटों का काम कुछ ही सेकंड्स में कर दिया इसने। छोटे मोटे रिमाइंडर्स के लिए ना मैं इसे टेक्स्ट कर देता हूं और ये टाइम पे ना मुझे WhatsApp मैसेजेस के थ्रू रिमाइंडर्स भी भेज देता है। फिर मैंने इससे बोला ना मच्छरों पे एक रैप लिखने के लिए और मेरी उबासी अभी खत्म ही नहीं हुई थी, इतने में लिरिक्स रेडी कर दिए इसने। ये बेसिकली सबसे इंटेलिजेंट चैट बॉट चैट जीपीटी का एपीआई इंटीग्रेशन है जिसे आप WhatsApp चैट में बिल्कुल फ्री में यूज कर सकते हो। आप इसे हिंदी, बंगाली, गुजराती जैसी काफी सारी लैंग्वेजेस में बात कर सकते हो। आपने इससे कुछ भी जो मन आए पूछो, जवाब और सुझाव दोनों मिल जाएंगे इसके पास। इतना सब कुछ मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, बस इसे एक बार ट्राई करके देखो। बस इस नंबर को अपने WhatsApp में सेव कर लो and start chatting with your new AI friend. Okay, now it's time to customize your Android like a pro and उसके लिए भी ना काफी कमाल के ऐप्स लाया हूं मैं। ये सिंगल ऐप ना अपने आप में ही पूरा पावर हाउस है। इस ऐप से मैं अपने Android के लिए डिफरेंट शेक जेस्चर्स बना सकता हूं, जैसे किसी भी स्क्रीन पे डिवाइस को फ्लिप लेफ्ट करने पे बैक हो जाएगा, राइट में फ्लिप करने से डिफरेंट ऐप्स में स्विच कर सकता हूं। क्विक सेटिंग्स को एक्सेस करने के लिए बस फ्रंट में फ्लिप करना है, राइट साइड में ऐसे थ्रो करके ना मैं किसी भी स्पेसिफिक WhatsApp चैट को क्विकली एक्सेस कर सकता हूं। फोन को लेफ्ट में थ्रो करने से ना जो टच स्क्रीन है वो डिसेबल हो जाएगी। देखो ये शेक जेस्चर्स ना मैंने अपने कन्वीनियंस के हिसाब से खुद से सेट किए हैं। आप इसके एक्शंस में से कोई भी ऐप की शॉर्टकट या फिर प्रोग्राम को कस्टमाइज करके अपने हिसाब से एक्शंस असाइन कर सकते हो। और सिर्फ इतना ही नहीं है गाइस, इस ऐप से ना आप टॉप, बॉटम एंड साइड में कई डिफरेंट कस्टम बार्स बना के उसमें भी Custom controls and features add कर सकते हो। जेस्चर कंट्रोल्स के मामले में अपने फोन को ना पूरा रजनीकांत बना सकते हो। इस ऐप को आप एक्सक्लूसिवली मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो एंड मेरे टेलीग्राम चैनल के लिंक ना आपको मेरे इंस्टाग्राम के बायो सेक्शन में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सबसे पहले मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। बहुत ही कमाल की रील्स डालता हूं मैं इंस्टाग्राम पे, तुम लोगों को देख के मजा आ जाएगा। और मेरे इंस्टाग्राम की बायो में जो लिंक है ना, उससे आप मेरे टेलीग्राम के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। ऐसे एक्सक्लूसिव ऐप्स ना मैं फ्रीक्वेंटली वहां पे अपलोड करता रहता हूं, तो मेक श्योर कि आप मुझे इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम इन दोनों प्लेटफॉर्म्स पे भी फॉलो कर रहे हो। अब अगर आपके फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है ना, तो ये ऐप डेफिनेटली ट्राई करो। सच बता रहा हूं, इसके वॉलपेपर एंड फिंगरप्रिंट एनिमेशन के कलेक्शंस ने ना मेरा दिल जीत लिया है। एक भी ऐसा सिंगल वॉलपेपर नहीं है जो मुझे पसंद ना आया हो। It's the power of its amazing themes and wallpaper collection, जिसकी वजह से ना मैं दिन में दो बार अपना लॉक स्क्रीन और होम स्क्रीन वॉलपेपर चेंज कर लेता हूँ। क्या करूँ यार, एक से एक वॉलपेपर्स एंड फिंगरप्रिंट एनिमेशन है, जी नहीं भरता मेरा तो। अगर आपके फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं भी है ना, फिर भी इस ऐप का वॉलपेपर कलेक्शन ही काफी है इस ऐप को मजबूर होकर डाउनलोड करने के लिए। अगर आपके फोन के डिस्प्ले में इस तरह का होल पंच कैमरा कटआउट है या फिर अगर नॉच भी है तो नोटी गाय इस ऐप को ट्राई आउट करो। पहली बात तो ये आपकी नॉच को ना पूरी तरह से इंटरेक्टिव बना देगा। जैसे मानो अगर आप इस एक्चुअल कैमरा कटआउट पे टैप करोगे तो कैमरा ऐप ओपन हो जाएगा, या फिर अगर मैं लॉन्ग टच करूंगा ना तो फ्लैश लाइट को टॉगल कर सकता हूं, है ना अमेजिंग। दूसरी बात, ये आपके बोरिंग नोटिफिकेशन स्टाइल को ना इस तरह के कई डिफरेंट यूनिक स्टाइल नोटिफिकेशंस में बदल देगा। You can customize every single aspect of it, like the colour, effect, size and placement, और भी बहुत सारी चीजें हैं। So try it out and redesign your notification style to something unique and cool looking. जब मैंने अपने फोन के सिस्टम क्लीनर से Junk Files को स्कैन किया ना, तो ये दिखा रहा है नो डेटा टू क्लियर। पर इस सीक्रेट ऐप से स्कैन करने के बाद ना मुझे अप्रोक्सीमेट थर्टीन जीबी का अनवांटेड हिडन डेटा मिला, जो कि मेरे स्टोरेज में छुप के जगह खा रहा था। ऐसे ही न जाने कितने जीबी का स्टोरेज इन हिडन फाइल्स ने आपके फोन में एक्वायर कर रखा है और आपको इसका अंदाजा तक नहीं है। अब स्टोरेज में जो कचरा विजिबल है उसे तो आप डिलीट करके साफ कर लोगे, पर उन hidden corpse and superfluous data files का क्या, जो कि आपके किसी ऐप को डिलीट करने के बाद या फिर कोई फोटो, वीडियो या फिर दूसरी फाइल्स के डिलीट करने के बाद भी रह जाते हैं। एंड कोई भी नॉर्मल क्लीनर ना इन छुपे हुए Junk Files को रिमूव करना तो छोड़ो, इन तक पहुंच भी नहीं पाते हैं। अब जो लोग मेरी तरह लॉन्ग टाइम Android यूजर है ना, उन्हें एस डी मेड के बारे में तो पता ही होगा। It was the ultimate one mighty system cleaner, जो कि मेरा फेवरेट क्लीनर ऐप है। And guess what, S D made two recently release हो चुका है विद अपडेटेड फीचर्स। ये आपके फोन से हिडन Junk Files को ना कोने कोने से ढूंढ के ऐसे साफ करेगा जैसे ऑल आउट मच्छरों को करता है। सबसे पहले तो ये जो भी ऐप्स आपने रिमूव किए ना, उनका बचा हुआ डेटा ढूंढ के साफ कर देगा। फिर ये उस सुपरफ्लुअस डेटा को भी क्लियर कर देगा जो किसी ऐप को बिलोंग ही नहीं करता। बार बार बनने वाले सिस्टम लॉग एरर फाइल्स और टेम्प फाइल्स को भी ये डीप क्लीन कर देता है। आप इसमें क्लीनिंग साइकिल को ना शेड्यूल करके भी रख सकते हो ताकि बार बार खुद से ये सफाई करनी ना पड़े, and it will do it automatically for you.
अब मानो आपको कोई वेबसाइट या फिर लिंक विजिट करनी है जो कि आपके आईएसपी ने ब्लॉक कर रखी है। अब साधारण लोग क्या करेंगे, कोई एक शेडी सा वीपीएन डाउनलोड कर लेंगे ताकि वो उस ब्लॉक्ड वेबसाइट या फिर लिंक को विजिट कर पाए। प्रो पीपल इतना कष्ट नहीं उठाते, वो सीधा जाते हैं proxyem.com इस वेबसाइट पे और जो भी ब्लॉक्ड वेबसाइट या फिर लिंक विजिट करनी है उसे सर्च कर लो। ये साइट किसी भी ब्लॉक्ड या फिर रेस्ट्रिक्टेड साइट की फ्री वेब प्रॉक्सी बना देगा, जिससे आप बिना किसी वीपीएन के झमेले में पड़े कोई भी साइट अगर उसे एक्सेस करना मना भी है तो भी एक्सेस कर सकते हो। जब से मुझे साइट का पता चला है ना, वीपीएन का यूसेज बहुत कम हो गया मेरा। अब देखो, इतने तो ना हम दिन के स्टेप्स नहीं लेते जितने हम बात बात पे स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। और ज्यादातर ये वन टाइम भेजने वाले स्क्रीनशॉट्स ना हम किसी को एक बार गाली की तरह दे देते हैं। अब सामने वाले इंसान के दिमाग में वो गाली और हमारी गैलरी में स्क्रीनशॉट ना कचरे की तरह पड़ा रह जाता है। तो अब ये कचरा ना ऑटोमेटिकली डिलीट हो सकता है, उसके लिए बस आपको अपने फोन की एक सेटिंग्स चेंज करनी पड़ेगी। इसके लिए पहले सेटिंग्स ऐप में चले जाओ, फिर स्क्रीनशॉट सेटिंग्स में आके auto delete after sharing and delete original image after editing, इन दोनों ऑप्शंस को इनेबल कर दो। अब अगली बार से कोई भी स्क्रीनशॉट लेकर अगर आप उसे डायरेक्ट स्क्रीनशॉट प्रीव्यू मेन्यू से शेयर करोगे तो शेयर होने के बाद वो गैलरी से ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगी। अगर गैलरी में जाकर शेयर करोगे तो डिलीट नहीं होगा। ऑल्सो अगर आप किसी भी स्क्रीनशॉट को गैलरी से एडिट करोगे ना तो पुराना ओरिजिनल स्क्रीनशॉट भी ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। मतलब अगली बार से गैलरी में फालतू के स्क्रीनशॉट के कचरे का पहाड़ नहीं बनेगा और स्टोरेज भी बच जाएगा। कुछ देर पहले मेरे फोन की डाउनलोडिंग स्पीड ये थी, फिर मैंने क्रोम से मैं कुछ सेटिंग चेंज करी और अभी आप देख सकते हो स्पीड कितनी बढ़ चुकी है। इस सीक्रेट ट्रिक से ना आप भी अपने क्रोम ब्राउजर की डाउनलोडिंग एंड ब्राउजिंग स्पीड को 10 टाइम्स तक इंक्रीज कर सकते हो। क्रोम के एड्रेस बार में जाके ना Chrome colon double slash flags type करो, फिर यहां से पहले Q U I C search करके इस एक्सपेरिमेंटल फीचर को इनेबल कर दो। उसके बाद सर्च करो पैरेलल डाउनलोडिंग और इसे भी इनेबल करके क्रोम को एक बार रीलॉन्च कर दो। इसके बाद जब भी आप क्रोम ब्राउजर यूज करोगे ना तो डाउनलोडिंग और ब्राउजिंग स्पीड में जो डिफरेंस है वो आपको खुद ही फील हो जाएगा। ये तीसरी वेबसाइट सबसे ज्यादा काम किया उनके लिए जिन्हें Secure Cloud Storage चाहिए बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के, मतलब unlimited free cloud storage. Website का नाम है unlimcloud.cloud। इसका ऐप भी है। ये वेबसाइट ना टेलीग्राम एपीआई यूज करती है जिससे आपको Unlimited Cloud Storage मिल जाता है एंड ये बिल्कुल सिक्योर है। आप इसमें अपनी सारी फोटोज, वीडियोस या कोई भी फाइल्स को डायरेक्टली अपलोड करके बिल्कुल ओरिजिनल क्वालिटी में वापस डाउनलोड भी कर सकते हो। फ्री का Unlimited Cloud Storage मिल रहा है गाइस, यूज करो और खुश रहो। लास्ट जो गिव अवे रखा था उसके विनर्स हमने पिक कर लिए हैं। जो लिस्ट होगी वो मैं अपने कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा। देखो ऐप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस तो इस चैनल पे आती रहेंगी, बट मैं ना कुछ प्रोडक्ट रिव्यूज भी प्लान कर रहा हूँ। अभी रिसेंटली मैंने कुछ गैजेट्स रिव्यू किए थे, काफी इंटरेस्टिंग गैजेट्स थे। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी, I will highly recommend you guys वो वीडियो चेकआउट करो, काफी मजेदार वीडियो है। इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उससे पहले ना मैंने एक बजट सेगमेंट का लैपटॉप भी रिव्यू किया था, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज के अंदर बेस्ट लैपटॉप है। अगर आप एक लैपटॉप लेने का सोच रहे हो तो वो वीडियो भी चेकआउट करो। ऐसे genuine product and gadget reviews बनाने में ना काफी एफर्ट एंड खर्चा लगता है गाइस, तो I just want your support. मैं चाहता हूं कि आप इन वीडियोस के अलावा ना मेरे जो प्रोडक्ट एंड गैजेट रिव्यूज के वीडियोस हैं उन्हें भी थोड़ा देखो, सपोर्ट करो, क्योंकि मैं बहुत मेहनत से वो वीडियो बनाता हूं। अब यहां तक वीडियो देख ही लिया तो फटाफट कमेंट करके बताओ कौन सी ऐप या ट्रिक आप लोगों को सबसे ज्यादा पसंद आई। अगर आपके कोई क्वेश्चंस या फिर सजेशंस हैं तो do let me know in the comments. मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूँ एंड कोशिश भी करता हूँ उन कमेंट्स का रिप्लाई करने की, तो मेक श्योर कि आप ना एक कमेंट जरूर करके जाओ। That was pretty much it for this video guys. I really hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो रिमेंबर इस वीडियो को एक लाइक करना है, कमेंट करके बताओ कि कौन सी ऐप या फिर ट्रिक सबसे ज्यादा पसंद आई है। चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks again for watching this video guys. I will catch you in my next video. Till then take care, bye bye, peace.